कि यह गार का फ्रांट वियू तो चलते हैं गार के अंदर कि यह कार कोच काफी बड़ा कार कोच है बड़ी गारी इसली पार्क होसकती है आप इससे कार कोच भी यूज कर सकती है एजाहाल भी यूज कर सकती है तो यह देखें नीचे देखें फ्लोर पे तो टवीरा मॉर्बर यूज़ हुए और आपको चाथ का व्यू करवाओं तो चाथ पे गोला लगा हुए तो इस तरह चलती है तो यह आए डाइंग रूम रैंग रूम में ग्रे मार्टर लगा हुए है और बोर्डर पे टाइल लगी हुए है और चाथ का व्यूग करवाओं तो सिलिंग का इस्तमाल हुआ है यह यह जाएंग रूम है एक यह रूम है किंग साइज बैट रूम है बैट यहां पर बड़ा भी हुआ है देख सकते हैं और चाथ पर देखें तो गोले का इस्तमाल हुआ है रूम में देखें तो ग्रे मार्बल लगा हुए नीचे और कबड भी है यह एक अच्छी ओप्शन है रूम में कबड वाले एक्सा कबड कई यहां पे जुरुद नहीं है अटैज कबड है आपको दोनों उपन करके दहाता हूं और इसके उपर देखें तो यह वेंटिलेशन के लिए एक विंडो है यह भी एक अच्छी ओप्शन है गार में वेंटिलेशन की तो आपको यह बोर्ड हाता चलूं तो यह बोर्ड है और दोर का डिजाइन आपको तो यह दोर का डिजाइन है माशला काफी प्यारा डिजाइन है और अच्छी क्वालिटी के डोर लगे हुए हैं देख सकते हैं आप हाल में है जो हाल में ट्विरा मार्बल लगा हुए है और जो रूम्स है वहां पे ग्रे मार्बल है इसके साथ देखें तो यह बात है उपन बात है यह बात में देखें तो बोर्डर पे टाइल लगे हुए है और सामने अग्जास विंड़ो है काफी प्यारा डिजाइन है टाइल का भी इसके साथ देखें तो यह यह बैडरूम है यहां पे भी यही ग्रे मार्बल लगा हुए है और सेम चाथ पे गोला गोले का भी डिजाइन अच्छा है मारेशला प्यारा डिजाइन है और इस साइट पर आपको देखाँ हो तो यहां पे भी कबर लगी हुई है यह देखें यह भी मैं आपको उपन करके दखाता हूं कबड यह देखें और इससे ओपर देखें तो वेंटिलेशन के लिए विंडो है यह अच्छा ओप्शन होता है यह अच्छा सिस्टम है घर में वेंटीलेशन का विंडो होनी चाहिए ताके जो हवा क्या वो इंदराज अफ्राज होता दे और बाकी मैं आपको रूम का व्यू करवाँ तो दे सकते हैं काफी अच्छा बैड्रूम साइज अच्छा रखा हुआ है उन्होंने और दूसरा आपको एक उप्शन दाता चलो तो यह जो गाल है यह ओनर के सुपर विजियन में बना है उन्होंने किचन आप दे सकते हैं फरन देखें लॉडर नकीके नहीं दिना आपको है किसी तो डिकास इब म्मैं को लुटे समयर ने कब वाटिया है उन्होंता है जो झालता है ल्यूता हमती पे दिया कर रहिता हें उली इसलाए को स्थकal देखिए उन्हाफरों कि आपको अशे बना वहाए है यहां प्र एक्सरा समान राख सकते हैं तो चलती हैं सेकंड फ्लोर पर तो यहां पर देखें जो स्टेर्थ हैं सीडियों पर टुबिडा मार्बल लगा हुआ है यह देखें यहां बेबी हार मेट विडा मार्बल लाता हुगा है देख सकते हैं तो उपर आते ही ओपन किच्छन रखी हुई है यह देखें ओपन किच्छन फर्मिश किच्छन है और वो सामने विंडो है आप अग्जास भी कह सकते हैं यहां से वेंटिलेशन के लिए एक अच्छा उप्शन रखा हुआ है यहां पर विंडो का ब्यूरिंग कुकिंग आप इसे ओपन कर सकते हैं और रूम के दरफ चलें तो एक यह रूम है यहां पर भी देखें तो ग्र गोले का यूज किया है और बैडरूम साइज अच्छा है बड़ा बैडरूम और यह विंडो है यह देखें वेंटिलेशन के लिए यह विंडो रखी हुई है और एक यह विंडो है दो रूम कर दो टोर का भा डिजाइन देश को कि यह शौर्वाण प्र जासे वर गया है दो दूसरे रूम में चलें तो उसके साथ बात है ओपन बात है यह देखिए बात का मैं आप बियुक और नखी हुई है यह देखिए तायल का डिजाइन देखें तो माशाला प्यारा डिजाइन है एक ये बैडरूम में यहां पे भी देखें तो ग्रे मार्पल लगाओ नीचे और चार्ट पे गोले के यूज हुए तो इस तरब देखें तो ये है डोर का डिजाइन प्यारा है तो मैं अंडर से फिल्ट करवाता हूं तो ये देखें सेम यां में भी विड़्ो लगी हुए है वेडिलेशन के लिए तो ये हाल है हाल में देखें तो ये हाल का भी वह है इस साइड में जोती है तो एक ये बैट रूम है ये बैट रूम में देखें तो ये नीचे ग्रेम बार्दर लगा हुए और ये सामने देखें वेडिलेशन के लिए विंटो लगी हुए है और चात का आपको व्यू करवांग तो ये देखें सिलिंग होई है चात पे और ये दोर का डिजाइन है यहां को बुर्गा में डिजाइन दखाता चलों तो लेंडिशन बोर्ड है यह अब यहां से ये डोर अपन फ्लोज होता है तो ये गैलरी है ओपन गैलरी छोड़ी हुए है देख सकते हैं आप गैलरी में भी निचे इसे ग्रे मार्बल लगा हुए हुए है और साइड पर देखे तो ग्राफिक का यूड हुआ है ग्राफिक यह देखें यह ग्राफिक है और यह लोग भी देखिए जो फ्रांट व्यू है फ्रांट पे ग्राफिक का इस्तमाल किया है तोटल आप देख सकते हैं इन साइड बे और यह एक आर्किटेक्ट देखें यहां से हवा का दिराज अफ्राज हो जाता है तो चाहते है चाहत की तरह तो देखें तुछ नीचे वाली स्टेर्ज ओसे री है वहा के ट्विरा मार्बल लगाओ और यहां पे गरे मार्बल है यह देखें में घ्र्वी विंडो लगे हुई है और एक घ्र्वींड़ विंडो है हो रही है घर में लाइट नहां वो फिर भी रोशनी हो गई यह एक अच्छा उशन होता है घर में तो मैं चाथ का भी आपको कुरवाता चलूं तो यह चाथ है यह देखें और यह मम्टी है टैंकी देखें तो मम्टी के उपर पड़ी हुई यह टैंकी और यह गार यह देखें यह देखें यह वाल लगा हुए तो मैं आपको अबादी का विव कर वह हूं तो यह मुकमल अबादी वाला एरिया है अरूंड में आप देख सकते हैं मुकमल अबादी है यहां पे हिए यह देखें मुकमल अबादी है यहां टे लोकेशन मैं आपको बताता चलों तो इसकी जो लोकेशन है यह अबाशपुरा में आते है जो इस्लामिय हाइष सकूल है उसकी बैक सैट पर Nummer की थायरा और है जो इसके साल है तो इसbu ro Barnад कीज तो तो जो उनर इसकी डिमांड करते हैं, पैसर लाख इसकी डिमांड है, जो उनर की हैं, उन्दी सपोर्ट बैड के रिजिनिबल हो जाता है, मुनासिब हो जाएगा इन्शाला, तो इस लोकेशन मैं ने आपको बता दिया है, तो मैं आपको बताता चलूंग, तो इस गर में झाल झाल झाल